लगातार खबरों के लिए बेल आइकन दबाइए। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए News 29 India को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका News 29 India में। मैं हूं आपके साथ कविता पांडे। नीमच में रहने वाला किसान जगदीश पालीवाल इंदौर जनसुनवाई में पहुंचे और अपनी पीड़ा व्यक्त की। उसने पुलिस के आला अधिकारियों को बताया कि उनकी करोड़ों रुपए की जमीन हड़पने वाले भूमाफिया गिरीश मतलानी और उसके साथियों के द्वारा उनके और उनके साथियों के खिलाफ झूठी एफआईआर दर्ज कराई जा रही है। वहीं उनके द्वारा की गई शिकायत पर अब तक जांच ही चल रही है और अपराधी बेखौफ घूम रहे हैं। यह है पीड़ित किसान जगदीश प्रसाद पालीवाल, जो अपनी करोड़ों की बेशकीमती जमीन की लड़ाई लड़ते लड़ते परेशान हो गए हैं। इंदौर डीआईजी ऑफिस जनसुनवाई में वह अपनी पीड़ा लेकर एक बार फिर पहुंचे। जगदीश पालीवाल ने अपनी पीड़ा व्यक्त करते हुए बताया कि होटल वाव जिस जमीन पर बनी हुई है, उस जमीन की एफआईआर ईओडब्ल्यू में दर्ज करा दी गई है, लेकिन अब तक किसी की भी गिरफ्तारी नहीं हुई है। साथ ही उनके द्वारा ब्लैकमेलिंग और धमकाने की शिकायत मुख्य आरोपी गिरीश मतलानी सहित अन्य के खिलाफ विजयनगर पुलिस में की गई, जिस पर एफआईआर दर्ज हो गई, लेकिन अब तक गिरीश मतलानी सहित अन्य आरोपी फरार हैं।
मेरा एक प्लाट था होटल का जो मेरे फर्जी कागज़ों के द्वारा कूटरचित दस्तावेजों से कुछ लोगों ने हथिया लिया।
कहाँ से कहाँ का है ये?
ये स्कीम नंबर चौपन का पी यू थ्री का प्लाट है।
हाँ।
वो इन लोगों ने हथिया लिया। उसको गिरीश मतलानी और किशोर वाधवानी परिवार, ये लोग इन लोगों ने हथिया के उस पर कूटरचित दस्तावेजों से उसके ऊपर होटल का निर्माण कर लिया।
कौन लोग हैं? नाम भी बताइएगा। हाँ।
मेरे द्वारा आवेदन देने और शिकायत करने पर, मेरे द्वारा दिए गए आवेदन पर ईओडब्ल्यू द्वारा शिकायत करने पर इन लोगों ने मुझे डराना धमकाना शुरू करा। जीतू सोनी के द्वारा इन्होंने मुझे धमकवाया, उनके पेपर में मेरे खिलाफ छपवाया। उसके बाद इन्होंने फिर भोपाल में हमारे खिलाफ तीन झूठे प्रकरण दर्ज करवाकर, तीन झूठे प्रकरण दर्ज करवाए भोपाल, जिसके अंदर एक के एक में खारिजी कट गई और खारिजी हमारे पास है, दूसरे की खारिजी आने वाली है और तीसरे की खारिजी होने वाली है। तीनों झूठे प्रकरण पाए गए और सबूतों के आधार पर वो खारिज किए गए। उसके बावजूद हमें लगातार प्रताड़ित किया जा रहा है और धमकाया जा रहा है, डराया जा रहा है। वो लोग खुले घूम रहे हैं, उनकी के बारे में कोई आज तक उनके खिलाफ एक्शन नहीं लिया गया।
आरोपियों ने किसान और उनके सहयोगियों के विरुद्ध गोविंदपुरा थाना भोपाल में एक झूठा प्रकरण पंजीबद्ध करवाया था। उस प्रकरण की विवेचना में हमारे द्वारा इनकी संचालित गैंग के खिलाफ पूर्ण सबूत देने पर प्रकरण झूठा पाया गया था। साथ ही झूठे प्रकरणों में इनकी गैंग जो भोपाल में यावर खान संचालित करता है, उनके द्वारा पुनः झूठा परिवाद न्यायालय भोपाल में वंदना नाहटा के द्वारा प्रस्तुत करवाया गया। इसके बाद पुनः वंदना नाहटा द्वारा धमकाने का अजाक थाने में प्रकरण वापस लेने की फर्जी शिकायत भोपाल में की गई, जिसमें भी हमारे द्वारा समस्त साक्ष्य पेश करने पर आवेदन खारिज की कार्रवाई की जा रही है। पीड़ित ने जनसुनवाई में पहुंचकर आला अधिकारियों से इंसाफ की मांग की है। Bureau report, news 29 India.
जो पीड़ित मिस्टर जगदीश आए थे तो उनके द्वारा पूर्व में विजयनगर में प्रथम सूचना दर्ज करा दी गई है और प्रथम सूचना के अनुरूप विवेचना चल रही है, लेकिन उनका कहना यह है कि उनके ऊपर भोपाल में कुछ प्रकरण वैमनस्यता से पंजीकृत कराए गए हैं। तो यद्यपि वो जानकारी भोपाल से हम प्राप्त करेंगे कि वो वैमनस्यता है या कोई घटनाक्रम है या कोई उसमें अन्य किसी प्रकार का दुराभास या षड्यंत्र है, तो इसकी जांच हम करेंगे।
तो आप देखते रहिए News 29 India, एक देश सारे प्रदेश।